क्या जज्बा है NEET 2023 के एग्जाम को निकालने का? अगर नहीं है तो ये वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्त, मेरे प्यारे बच्चों, कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। 2021 और 2022 के अगर एग्जाम की अगर बात करें तो आप जानते ही हैं किस तरीके से पेपर का लेवल जो है वो कंपैरेटिवली टफनेस जो है वो बढ़ी है। जैसे अगर 2021 के पेपर की अगर मैं बात करूं तो फिजिक्स का पेपर कंपैरेटिवली पिछले सालों से टफ आया था, और 2022 की अगर मैं बात करूं तो बायो का पेपर पिछले सालों से थोड़ा सा लेंदी आया था। तो कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्सिटी अगर बढ़ रही है, जटिलताएं अगर बढ़ रही है, तो 2023 की Preparation कैसे करोगे? और अब नहीं बोला जाएगा कि 600 मार्क्स ले आओ तो बढ़िया आपको मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा, नहीं, अब नहीं। अब अगर पेपर की टफनेस बढ़ रही है तो कंपटीशन भी बढ़ रहा है, और कंपटीशन अगर बढ़ रहा है तो अब हमारे पास मिनिमम, मिनिमम मार्क्स जो होने चाहिए वो कितने होने चाहिए कि भैया 650 से तो ज्यादा ही लेकर आओ, तभी बात बनेगी, तभी मजा आएगा। यानी एक बेंचमार्क जो है, मिनिमम बेंचमार्क जो है वो कितना डिसाइड करो, 650 प्लस आपके मार्क्स होने चाहिए 720 में से। और आसान काम तो है नहीं, 650 मार्क्स से ज्यादा कैसे लेकर आए गुरुजी? कुछ टिप्स दे दीजिए, कुछ बता दीजिए कि किस तरीके से हम 650 से ज्यादा मार्क्स लेकर आ सकते हैं NEET 2023 के एग्जाम में। तो देखिए, मैं आज सिंपल से तीन बिंदु लेकर आया हूं, ज्यादा टाइम मैं आपका नहीं लूंगा। ये तीन ऐसी STRATEGY हैं, अगर आप इन तीन STRATEGY को फॉलो करेंगे तो यस डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा। लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि आज का सेशन आप प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर लगे अच्छा, लगे अगर अच्छा आपको लगे कि अगर जो STRATEGY मैंने बताई है अगर लगे अच्छी तो लास्ट में लाइक कर देना, ठीक है, अभी मत करो, लास्ट में कर देना अगर जो मैं STRATEGY आपको बताऊंगा, ठीक है। और, और अच्छी लगे तो शेयर भी कर देना, और जबरदस्त लग जाए तो सब्सक्राइब भी कर देना दोस्त, ठीक है। चलिए आइए, सबसे पहली बात जो हम करने वाले हैं वो ये कि NEET 2023 के एग्जाम में छह सौ, साढ़े छह सौ मार्क्स, छह सौ नहीं, साढ़े छह सौ से ज्यादा मार्क्स आखिर लाएं कैसे? क्या ऐसा आप बताने वाले हैं गुरुजी जिससे हम कतई मचा देंगे पेपर में? ऐसी कौन सी चीज हम आप बताने वाले हो? तो देखिए, तीन रामबाण इलाज है, तीन गोलियां हैं, पानी के साथ घोट कर पी जाइए। पहली, सबसे पहली चीज, सबसे इंपॉर्टेंट जो मैक्सिमम बच्चे जो हैं गलती करते हैं, क्या? ध्यान से सुनिएगा, पढ़िए जरा इसको क्या लिखा हुआ है। आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जो करने का जो टाइम है ना, वो मतलब जो क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करते हो वो टाइम के साथ फास्ट होनी चाहिए।
मतलब मैं आए दिन देखता हूं कि अगर मैं भी आपकी जगह हूं और सबसे पहले अगर मैं भी NEET की Preparation कर रहा हूं, सपोज फिजिक्स में पढ़ रहा हूं, आज मैंने एक टॉपिक पढ़ा, टॉपिक पढ़ने के बाद मैंने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, है ना। अब मुझे एक घंटे में, एक घंटे में मुझे अभी कोई बेंचमार्क मेरे को ये नहीं दे रखा किसी भी गुरुजी ने या किसी भी टीचर ने या किसी ने भी कि भाई तेरे को एक घंटे में लगभग लगभग 20 क्वेश्चन करने हैं या एक घंटे में 25 क्वेश्चन करने हैं। टाइम तो डिसाइड ही नहीं करा। हम तो कॉपी ली, पेन लिया, देखा क्वेश्चन देखा और करने बैठ गए। अब आपका वही एक क्वेश्चन, मान लो अगर एक क्वेश्चन आप 5 मिनट में सॉल्व कर रहे हो फिजिक्स का या केमिस्ट्री का थोड़ा और कम टाइम में, बायो का और कम टाइम में, तो दोस्त क्या एंड तक यही स्पीड रखोगे क्या? नहीं ना भैया, आपको औरों से अलग होना पड़ेगा। आपको 650 प्लस मार्क्स की जो कैटेगरी लानी है ना, ये 650 प्लस मार्क्स की इस कैटेगरी में अगर आना है, 650 प्लस में अगर आना है, मार्क्स लाने हैं, तो आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, कुछ अलग हटके करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा आपको? कहीं ना कहीं अपने पास एक स्टॉप वॉच लेकर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। स्टॉप वॉच आपके फोन में होती है, आपको पता होना चाहिए। जहां आप आज किसी टॉपिक को पढ़ रहे हो और उसके टॉपिक को करने, क्वेश्चंस करने में अगर आपको टाइम लग रहा है, तो नेक्स्ट टाइम जब उसी टॉपिक का रिवीजन करो तो दोस्त स्टॉप वॉच के साथ प्रैक्टिस करो। वॉच चला दो, मतलब स्टॉप वॉच जो होती है सेकंड्स चला दो, है ना, और कोशिश करो जितना जल्दी हो सकता है फास्ट कैलकुलेशंस करने की। आपको कैलकुलेशन फास्ट करनी पड़ेगी भाई, आपको फास्ट कैलकु-, भाई आप जरा सोचिए, आपके पास कितना टाइम है? 3 घंटा 20 मिनट। चलो इस बार 3 घंटा 20 मिनट था, अगली बार ना जाने फिर पता नहीं कौन सा नया रूल आ जाए, लेकिन अभी तो हम यही मान के चल रहे हैं कि भैया 200 क्वेश्चन 3 घंटा 20 मिनट है, मोटा मोटा एक क्वेश्चन में 1 मिनट भी लग रहा है। तो दोस्त फिजिक्स के क्वेश्चन तो कई बार बड़े होते हैं ना, अगर आप एक, एक ही क्वेश्चन के पीछे पड़ गए और 10 मिनट अगर आपने उसमें व्यतीत कर दिए, खा गया वो 10 मिनट, हो लिया फिर तो पेपर। तो आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की प्रैक्टिस जो है थोड़ी सी फास्ट करनी पड़ेगी टाइम के साथ साथ। ऐसा नहीं कि एक दिन में हो जाएगा ये कमाल, एक दिन की बात नहीं है ये, अभी आपके पास पूरा टाइम है। इस चीज को ध्यान में रखो, सीरियसली लो बातों को। और जरूरी नहीं है मैं ही कह रहा हूं, कोई भी टीचर अगर आपको कोई गाइडेंस दे रहा है, चाहे कहीं से भी, कोई भी, किसी भी चैनल से, किसी भी ऑफलाइन कोचिंग से, ऑनलाइन कोचिंग से, अगर आपको कोई टीचर ज्ञान देने की कोशिश कर रहा है तो प्लीज उसकी बात को सुनो, समझो। कोई आपके नुकसान की बातें नहीं कर रहा, आपके फायदे की ही बातें कर रहा है।
समझ रहे हैं ना? तो आपके फायदे की बात है कि जैसे जैसे आप क्वेश्चंस, जैसे जैसे आप आगे टाइम जैसे जैसे निकलता जाएगा तो आपकी जो क्वेश्चंस करने की जो प्रैक्टिस है ना वो थोड़ी सी फास्ट होनी चाहिए। अगर ये नहीं हुई ना दोस्त, फिर मजे वाली बात नहीं है, फिर सिलेक्शन वाली बात नहीं आएगी। ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या करना है, याद रखना है आपको नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट टाइम आगे आने वाले समय में जितना हो सके, एक तो कैलकुलेटर कम यूज में लेना है ना, और साथ साथ आपने सामने फोन की स्टॉप वॉच लगा लीजिए, या नॉर्मल वॉच जो होती है, नॉर्मल घड़ी जो है वही रख लीजिए, और देखिए आपका एक क्वेश्चन जो है वो कितने समय में सॉल्व हो रहा है। कोशिश करिए ऐसे क्वेश्चंस को कम समय में सॉल्व करने की, टाइम कंज्यूम करिए, सारा खेल टाइम का ही तो है दोस्त। तो ये पहली चीज है। दूसरा, पहली चीज क्या है, कैलकुलेशन मस्ट बी फास्ट। पहली चीज याद रखना, आपकी कैलकुलेशन जो है, आपकी प्रैक्टिस जो आप कर रहे हैं क्वेश्चंस की, वो फास्ट होनी चाहिए, स्पीड बढ़नी चाहिए दोस्त, स्पीड जो है वो बढ़नी चाहिए आपकी। दूसरी चीज, थ्योरी को पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी। जी हाँ, है ना सर, पढ़ते पढ़ते सो जाते हैं, आदत ही नहीं है थ्योरी को पढ़ने की। समझना इस चीज को, आधे से ज्यादा बच्चे जो NEET का एग्जाम दे रहे हैं, आधे से ज्यादा बच्चों की मैं बात कर रहा हूं, उनको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आता कि क्वेश्चन लिखा क्या हुआ है पेपर में। लिटरली सच्ची बात है, हकीकत है ये। अगर 18 लाख बच्चे पेपर दे रहे हैं तो उनमें से 9 लाख से ज्यादा ऐसे बच्चे होंगे जिनको प्रश्न ही समझ में नहीं आते कि लिखा क्या हुआ है प्रश्न, क्योंकि पढ़ने की आदत नहीं है। अगर पढ़ने की आदत होती, थ्योरी को पढ़ने की आदत होती, तो ये नौबत ही ना आती कि आपको प्रश्न समझ में ना आए यार। जी हां, हकीकत है ये कि ज्यादा से ज्यादा 50% से ज्यादा बच्चे क्वेश्चंस को समझ नहीं पाते, उसकी लैंग्वेज समझ नहीं पाते। लैंग्वेज, जो क्वेश्चंस की लैंग्वेज लिखी हुई है वही समझ में नहीं आती है बच्चों को। क्यों? क्योंकि रीडिंग, रीडिंग की जो कैपेसिटी थी ना वो बहुत कम थी, रीडिंग ही नहीं करी, थ्योरी को पढ़ा ही नहीं है, बस ये सोच लिया फिजिक्स में कैलकुलेशन है तो कैलकुलेशन कैलकुलेशन। अरे भैया एनसीईआरटी दे रखी है ना आपकी फिजिक्स में, तो उसकी थ्योरी को पढ़ना तो है ना, उसको नेग्लेक्ट तो नहीं करना ना। बायो में भी एनसी, बायो में तो ग्रंथ ही आपका एनसीईआरटी है, उसको तो पढ़ना है नहीं, लेकिन हम तो रट्टा लगाएंगे। बायोलॉजी तो रटने का सब्जेक्ट है, रट लो बेटा, जितना रटोगे बायोलॉजी को आप जितना रटोगे ना, ये मान के चल लेना, अगर तू बायोलॉजी रटेगा, ध्यान से सुन, अगर तू बायोलॉजी रटेगा तो मान के चल ले एग्जाम में तेरा नंबर कटेगा ही कटेगा। जी हां, मान के चल ले, अगर बायोलॉजी को रटेगा, रट मत, उसकी थ्योरी को पढ़, थ्योरी को पढ़, पढ़ने की आदत डाल। अब सर नहीं समझ में आती थ्योरी तो क्या करें? रोज सुबह उठकर, रोज सुबह उठकर इतना सा काम कर ले यार, एक न्यूज़पेपर लगवा लो। हम्म, हिंदी मीडियम से तो हिंदी मीडियम का पेपर जो आता है, हिंदी के जो पेपर आते हैं, अखबार जो आता है वो लगवा लो। और अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो तो दोस्त न्यूज़पेपर लगवा लो, हैं हिंदी मीडियम वाले अखबार लगवा लो, इंग्लिश मीडियम वाले न्यूज़पेपर लगवा लो। चीज तो एक को ही है, एक ही है। रोज सुबह आधा घंटा, ज्यादा नहीं, ज्यादा नहीं, सिर्फ आधा घंटा एक बार उस अखबार को पढ़ो, एक बार उस अखबार को पढ़ने की आदत डालो। उस अखबार में कोई चीज अगर लिखी हुई है तो उसको देखो, उसको समझो क्या लिखने की कोशिश कर रहा है लेखक, आपसे क्या, लेखक आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा है, फील करो, कनेक्ट करो उससे। जब रीडिंग की क्वालिटी और मतलब रीडिंग की ये जो क्वालिटी जो है ना अगर आपकी बढ़ गई ना, ये थ्योरी को पढ़ने की जो आदत जो है अगर आपकी डल गई ना, तो दोस्त जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे ना तो बहुत मजा आएगा, आपको क्वेश्चन समझ में आएँगे पेपर में। ठीक है, तो मैं ये नहीं कह रहा कि अगर आप NEET की Preparation कर रहे हो तो आप अखबार पढ़ने लग जाओ, मतलब एक कहने वाली बात थी, समझने वाली बात थी कि आपको रीडिंग की ये जो क्वालिटी है इसको एनहेंस तो करना पड़ेगा, आपको इसको बढ़ाना तो पड़ेगा। तो इसका एक तरीका मैंने आपको बताया है क्या, कि अगर आपके घर पर न्यूज़पेपर आता है तो उसको पढ़ना स्टार्ट करें, सुबह आधा घंटा, मैक्सिमम आधा घंटा निकालकर उसको पढ़ना स्टार्ट करें, ताकि आपकी आदत डल जाए किस चीज की, पढ़ने की। डन कर सकते हैं, आदत डाल सकते हैं पढ़ने की। और एक और चीज, अगर नहीं डल रही है, अगर नहीं डल रही है तो मम्मी पापा को बोलो रोज प्रतिदिन, मम्मी पापा को बोलो आज मैं अपनी बायो की, अपनी फिजिक्स की, अपनी केमिस्ट्री की एक घंटे थ्योरी पढ़ूँगा। और सामने लेकर बैठना नहीं है उसको, उसको फोकस के साथ पढ़ना है। ऐसे नहीं है कि मम्मी से बोल दिया मैं एक घंटे, पापा से बोल दिया मैं एक घंटे पढ़ रहा हूं और सामने रख दिया और पढ़े जा रहे पढ़े जा रहे हैं, तोते की तरह बस बोले जा रहे हैं बोले जा रहे हैं। ना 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 ना, वो नहीं करना। आपने उसको जब पढ़ना है तो ये सोच के साथ पढ़ना है कि जो चीज लिखी हुई है आपको उसकी एक एक शब्द समझ में आए, एक एक शब्द उसका क्लियर हो, उसका मीनिंग समझ में आए। इस सोच के साथ आपको उसकी रीडिंग करनी है। तो रीडिंग को आपको बढ़ाना है, जो चीज लिखी हुई है उसको आपको समझना है। और लास्ट चीज, सर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस फास्ट कर देनी है, ठीक है सर। सर रीडिंग की रीडिंग की रीडिंग को बढ़ाना है, मैंने कहा हाँ जी बढ़ाना है। सर हमने रीडिंग भी बढ़ा दी, हमने पढ़ना भी स्टार्ट कर दिया, हम चीजों को पढ़ भी रहे हैं, हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, दोनों काम हम कर रहे हैं। लेकिन सर हमने आज पढ़ा, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लिए, हम एक महीने बाद उसी टॉपिक को जब हम पढ़ते हैं तो हम भूल जाते हैं, हम भूल जाते हैं कि जो पढ़ा था, जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी थी, वो वो टॉपिक जो था वो तो हमें याद ही नहीं रहता। अब सर उसको कैसे याद रखेंगे? तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही इलाज है, और वो क्या, आपको यहां पर एक साइन दिख रहा होगा, एक लिंक आ रहा होगा, है ना। वो लिंक मैंने आज से कुछ महीने पहले एक वीडियो बनाई थी कि कैसे चीजों को याद रखें, किस तरीके से चीजों को याद रख सकते हैं। तो यहां साइड में आपको एक विंडो यहां पर दिखाई दे रही होगी, यहां पर एक सेक्शन आ रहा होगा जिस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको वो सारी चीजें पता लग जाएंगी with proof, with scientific proof कि कैसे चीजों को याद रखा जा सकता है। तो याद भी रखना है, रीडिंग भी लगानी है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करनी है, और ये सब कुछ करना तुम्हें ही है। देख, करना तो तुम्हें ही है, कैसे करना है ये मैंने बता दिया, क्यों करना है ये तुम जानते हो, तुम्हारी ही भलाई होएगी, तुम्हारा ही सिलेक्शन होएगा, तुम्हारा ही फ्यूचर बनेगा ना। कैसे करना है ये मैंने तुमको बता दिया, क्यों करना है ये तुम जानते हो, कब करना है ये भी तुम जानते हो, कैसे क्या क्या चीजें करनी है, क्यों करना है, सब बता दिया। अब करना है या नहीं करना ये तुम्हारी मर्जी है। तुम्हें थ्योरी की रीडिंग लगानी है या नहीं लगानी ये तुम्हारी मर्जी है। तुम्हें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस फास्ट करनी है ये तुम्हारी मर्जी है। तुम्हें चीजों को याद रखना है नहीं रखना ये तुम्हारी मर्जी है। तुम पर छोड़ा जनाब, तुम्हें सिलेक्शन लेना है नहीं लेना है ये तुम्हारी मर्जी है। ठीक है, हमारा काम है क्या, एक गुरु का काम ही क्या होता है भाई साहब, मैं हमेशा यही बोलता रहता हूं, हमारा काम क्या है, हम क्या करने के लिए हमारी मम्मी ने हमको पैदा किया है, जानते हैं ना कि वो बच्चे जो पढ़ना चाहते हैं स्पेशली हिंदी मीडियम से, उनको गाइड करना है कि कैसे पढ़ाई करनी है और कैसे सिलेक्शन लेना है। तो यही थी आज चीज जो आपको बतानी थी कि किस तरीके से आप 650 से ज्यादा मार्क्स ला सकते हैं। ये सिंपल सी तीन STRATEGY को अपनाना स्टार्ट करें दोस्त अपनी लाइफ में, डेफिनेटली आपको चेंज मिलेगा ही मिलेगा। और फिर भी अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कोई भी सवाल, नीचे कमेंट सेक्शन में आपका जो भी सवाल होएगा उसका उत्तर आपको दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सुनने के लिए, रुकने के लिए, और like, share and subscribe also. Bye bye, take care.